गाजा से लबना तर इसराइल ने किया सरवनाश हमास और हेजबुला इस वक्त इसराइल से वो जंग कर रहे हैं जिसके बाद पूरे मिडल इस्ट का नक्षा बदल जाएगा इसराइल का नक्षा मिटा देंगे हमास और हेजबुला भले ही इसराइल अब तक हुए युद जीतता आया हो लेकिन अब हमास और हेजबुला ने भी अपनी ताकत बढ़ा ली है छोटा सा खाजा पट्टी और 25,000 के आसपास हमास के लड़ाके 7 अक्टूबर से अब तक इसराइल पर खूनी हमले कर रहे हैं हमास को तुर्की, कतर से भी हर तरह का समर्थन मिल रहा है हेजबुला और हमास दोनों मिलकर इसराइल पर हमला करने लगे हैं जिसकी वज़े से हम गाजा युद, रूस, योक्रेन, युद की तरह बहुत लंबा चलने वाला है हमास हिजबुला में हाँ हाँ का एक घंटे में मारे सो कमांदर पिछले 18 घंटे में इसराइली वायुसेना ने गाजा पट्टी से लेकर लेबनन बॉर्डर तर हमास और हिजबुला के लड़ाकों की लाशें बिचा दी हैं महज एक घंटे के अंदर इसराइल ने हमास के सो लड़ाकों को भायान धमाके से उड़ा दिया है वहीं दूसरी तरफ हिजबुला के 13 से जादा लड़ाकों को इसराइल ने इस तरह से टार्गेट करके मारा है कि मरने वाले हेजबुल्ला लड़ाकों को अपने मरने का एहसास तक नहीं हो पाया इस्राइल की आईडिया अपने जोरदार धमाकों से हमास और हेजबुल्ला लड़ाकों के चीथडे कोड़ा दिये हैं गाज़ा पट्टी, वेस्ट बेंग और लेबनन बॉर्डर पर इस्राइल के अच्शूप हमलों को देखकर अरब के 22 मुल्कों में कोहरा मत चुका है जबरगस्ट और जोरदार प्रदर्शन इस्राइल के खिलाफ हो रहे हैं हम आपको आज दिखाने जा रहे हैं कि कैसे इरां इस्लाम के नाम पर मुस्लिम मुल्कों को इस्राइल के खिलाफ युद्ध करने के लिए भड़का रहा है लगभग 62 साल के इरां के राशबदी स्यद इबराहिम रईसी ने तो साफ कह दिया है कि हमें उपर वाले के नाम पर इस्राइल के कूर हमलों के खिलाफ एक जुट होना होगा और इस्राइल के भीशन हमलों का जवाब देना होगा इरां के राशबदी स्यद इबराहिम रईसी इस बात से खौद में आ चुके है कि हमास को इस्राइल दोड़ा दोड़ा कर मार रहा है हिस बुल्ला के कमांडूरों की टार्गेट किलिंग इस्राइल कर रहा है और मुस्लिम मुल्क सिर्फ बयान बाजी कर रहे है जमीन पर एक भी मुस्लिम मुल्क इस्राइल के खिलाफ बड़ी जंग करने को अभी तक तयार महीं हुआ है हमास की पॉलिटिकल विंग का चीफ इस्माइल हानिया कतर में बैठ कर सिर्फ बयान बाजी कर रहा है लेकिन खुद गाजा के आसपास भी फटक नहीं रहा है इधर इस्राइल के प्रधान मंत्री से लेकर रक्षा मंत्री तर इस्राइली सैनिकों के बीच दावा कर रहे है कि हम हमास और उसके समर्थन करने वाले हर लड़ाके को चुन चुन कर मार रहे हैं और मारते रहेंगे इस्राइली सेना ने नैशनल सेक्योर्टी फोर्स के कमांडर मीजर जनरल जिहाद मुही सेन और उसके पूरे परिवार का सफाया इस्राइल के हवाई हमले में कर दिया घाजा से लबनन तक इस्राइल ने किया सर्वनाश घाजा में गाउन्ड ऑपरेशन शुरू करने से पहले इस्राइली प्रधान मंत्री बैनमीन नेतन याहू ने भी घाजा बॉर्डर पहुँचकर जवानों का भी जोश हाई किया है नेतनियाहू ने सैनिकों से पूचा कि क्या वो तयार है जिसके जवाब में सैनिकों ने कहा कि वो जीत तक के लिए तयार है नेतनियाहू ने कहा कि पूरा इसरेल आपके पीछे खड़ा है और हम अपने दोश्मनों को तगरा जड़कादेंगे, ताकि हम जजी तासल करसके. लेबनन बॉडर पर दो किलोमीटर खून का धर्या, इरान, लेबनन, सीरिया, जोडर और तुर्की के दम पर हमास भले ही इतरा रहा हो, लेकिन इजरेल ने दिखा दिया है कि चाहे हमास हो या फिर हेजबुला, इजरेल चुन-चुन कर एक-एक दुश्मन को तबाह कर देगा जरेल की आइडियआफ के हवाई हमलों के इस वीडियो को देखिये, घाजापट्टी और वेस्टमैंत में हवाई हमलों में फिलिस्तीन और हमास के नोगों की इमारतें तरबूज की तरफ फट रही है इस्राइल के तूफानी हवाई हमलों में बमों के धमाके ऐसे इमार्थों को उड़ा रही हैं जैसे तूफान में बीड उखड़ जाते हैं गाजा से लेबनन्त इस्राइल ने किया सरवनाश हमास और हेजबुला की तबाही की ये ब्लैक और वाइट तस्वीरों ने अरब देशों में भयंकर गुस्सा बर दिया है इस वक्त 22 अरब नौल के इस्राइल के थून के प्यासे हो चुके हैं इस्राइलं हमास और जबुला के बीच मची खुनी जंग हर दिन और खुनी होती जा रही है अब तक जंग में दोनु दरब से 5000 से ज़्यादा लोगों की जाभ जा चुकी है इस्रेयल में हमास के हमड़े में मरने वालों की संध्या 1600 से ज़्यादा है उधर गाजा पत्टी में होई बंबारी में 3700 से ज़्यादा लोगों की मौत खो चुकी है आईडियप ने गाजा पत्टी में 100 से ज़्यादा हमास के ठिकानों को दबा कर दिया है हमास और हिजबुल्ला दोनों का मकसदीख है हिजबुल्ला ने उत्तरी इसरेल में नरसंधार करने के लिए 5000 स्पेशल लड़ाकों को तयार किया है जो पलक छपकते ही इसरेली लोगों को मार सकते है लेकिन लेबनन बॉर्डर पर इसरेली सेना ने दो किलोमीटर के इलाके में मौझूद गाउं से इसरेली लोगों को हटा दिया है हिजबुल्ला के पास ऐसी रॉकेट हैं जो इसरेल के किसी भी हिस्से को टार्गेट कर सकते हैं इसका अपना सशस्त्र विंग है जिसमें एक लाग से ज़्यादा लड़ाके बताये जाते हैं इसके अलावा हिजबुल्ला के पास देड़ लाग मिसाईल होने का दावा किया जाता है हिजबुल्ला लेबनन की सेना से भी ज़्यादा ताकतवर है इसके पास बैलेस्टिक मिसाईले भी है हिजबुल्ला हमास से ज़्यादा संगचित और ताकतवर है हिजबुल्ला के पास इसरैल से लड़ने का खूब तजुर्बा भी है उसके पास सबसे घातक आत्म घाती दस्ते हैं गोरिल्ला युद में इसके लड़ाके माहिर बताय जाते हैं ऐसे में अब देखना होगा इसरैल एक साथ हमास और हिजबुल्ला का सफाया कैसे करता है